सभी बच्चों को मेरा वैदिक नमन। आज हम Naitik Siksha के पाठ 18, जिसका शीर्षक है Nyaymurti Dr. Meharchand Mahajan, उसके विषय में पढ़ेंगे बच्चों। तो आइए इस वीडियो के माध्यम से डॉक्टर Meharchand Mahajan के व्यक्तित्व के विषय में जानते हैं कि वो किस तरह सभी लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत थे और आर्य समाज के लिए उन्होंने क्या-क्या किया। भारत के राष्ट्रपति डॉक्टर जाकिर हुसैन ने जस्टिस महाजन के संबंध में ये शब्द कहे थे जो प्रशंसा सूचक थे। अनेक महत्वपूर्ण कमीशनों के सदस्य के रूप में, अनेक शिक्षण संस्थाओं के संचालक, उच्च न्यायालय के न्यायाधीश तथा उच्चतम न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के रूप में जस्टिस महाजन ने अपना उत्तरदायित्व शानदार ढंग से निष्ठापूर्वक निभाया था, अर्थात इन विभिन्न पदों पर वे रहे थे। वे उच्च कोटि के न्यायविद अर्थात न्याय करने वाले और भारत माता के सच्चे समर्पित पुत्र थे। इनके जन्म के समय ही ज्योतिषियों ने बालक को अशुभ घोषित कर दिया था। ये उस समय का जो अंधविश्वास था उसके विषय में बताया गया है बच्चों। परिणामतः जो परिणाम हुआ, इन्हें 12 वर्ष तक घर से अलग माता-पिता से दूर रखा गया था, क्योंकि इनके पिता ज्योतिष पर बहुत अधिक विश्वास करते थे। इनका जन्म 23 दिसंबर 1890 को Himachal प्रदेश के जिला kangra के गांव टिक्का नगरोटा में हुआ। ये प्रश्न एक अंक का आता है बच्चों कि इनका जन्म कहाँ कब हुआ था। तो अगर प्रदेश पूछा जाए तो Himachal प्रदेश में, अगर जिला पूछा जाए तो kangra जिला में, और अगर गांव पूछा जाए तो गांव टिक्का नगरोटा था। इस तरह यहाँ से तीन प्रश्न बनते हैं एक नंबर के। अगला प्रश्न बनता है इनके पिता का क्या नाम था, तो इनके पिता का नाम था बृजलाल। वे गांव के सज्जन संपन्न महाजन थे। उनका फलित ज्योतिष शास्त्र में अटूट विश्वास था। वे मानते थे कि ज्योतिष शास्त्रियों द्वारा जो बताया जाता है उसका जो फल निकलता है वो अवश्य सच्चा होता है। अतः जब बालक का जन्म हुआ तो ज्योतिषियों को बुलाकर उनका भविष्य जानने का यत्न अर्थात प्रयत्न किया गया, परंतु ज्योतिषियों ने बालक को अशुभ घोषित कर दिया था। ये बताया गया था कि ये बालक जो जन्मा है ये परिवार के लिए शुभ नहीं है। इससे दुखी होकर श्री बृजलाल जो इनके पिता थे, उन्होंने इस बालक को एक राजपूतानी जो आया थी रंगटू, उसको सौंप दिया था। ये प्रश्न भी आता है कि राजपूतानी आया जिसने इनका पालन पोषण किया उसका क्या नाम था, तो उसका नाम था रंगटू।
इसी माता रंगटू ने अपने बालक के साथ साथ मेहरचंद को भी अपना दूध पिला पिलाकर बड़ा किया। ऐसा भी हो सकता था कि यह बालक अनाम अर्थात बिना नाम के रहकर अपना जीवन बिता देता, परंतु इस बालक के माध्यम से महान कार्य संपन्न होने थे, जिसके विषय में हम आगे पढ़ेंगे कि इन्होंने कौन कौन से महान कार्य किए। बारह वर्ष का गृह त्याग पूरा कर मेहरचंद घर लौटे। बारह वर्ष तक वे घर से दूर आया रंगटू के घर में रहे। उन्होंने ही इनका पालन पोषण किया और उसके पश्चात वे अपने घर लौट आए। उन्होंने 1910 में बीए अर्थात स्नातक की जो डिग्री थी वो की तथा 1912 में एलएलबी अर्थात वकालत की परीक्षा पास की और लाहौर तथा गुरदासपुर में वकालत का कार्य किया। 26 जनवरी 1950 को वे फेडरल कोर्ट के जज बने थे। जब हमारा संविधान बन रहा था और भारत के सर्वोच्च न्यायालय की स्थापना हुई तो बच्चों उसके वे न्यायाधीश नियुक्त किए गए। 4 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को वे भारत के सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश बनाए गए, जिन्हें ज्योतिषियों द्वारा अशुभ घोषित किया गया था। अपने जीवन में न्यायाधीश के रूप में Meharchand Mahajan ने जितने भी फैसले किए, उनमें से कोई भी ऊंची अदालत में पुनर्विचार के लिए नहीं गया, अर्थात हाई कोर्ट में दोबारा विचार के लिए नहीं गया, अर्थात वो फैसले इतने सटीक या इतने सही किए गए थे। इससे उनकी बुद्धि की जो सूक्ष्मता है, बारीकी है एवं न्याय निपुणता प्रकट होती है कि वे किस तरह न्याय करते थे। न्यायालय की सेवा से निवृत्त अर्थात रिटायर हो जाने पर वे DAV प्रबंध करती अर्थात DAV संस्थाओं का प्रबंध करने वाली जो समिति थी उसके प्रधान बने। यद्यपि यद्यपि का अर्थ है हालांकि इस सेवानिवृत्ति अर्थात रिटायरमेंट के पश्चात उन्हें राज्यपाल या राजदूत बनने की पेशकश की गई थी कि वे राज्यपाल बने। इस पेशकश को उन्होंने ठुकरा दिया था। अस्वीकार करना मतलब ठुकराना। जब अब महाजन साहब का प्रेम आर्य समाज, DAV और कृषि पर विशेष रूप से प्रकट हुआ, अर्थात उन्होंने आर्य समाज, DAV संस्थाओं और कृषि की ओर विशेष रूप से ध्यान दिया और अपनी सेवाएं प्रदान की। वे आर्य समाज के सत्संगों, कथाओं एवं उत्सवों में नियम पूर्वक जब जब ये कार्यक्रम होते थे बड़े उत्साह से उसमें भाग लिया करते थे। शिक्षा शास्त्री के रूप में वे उन दूरदर्शी एवं कर्मठ महापुरुषों में, दूरदर्शी अर्थात दूर की दृष्टि रखने वाले, दूर की सोच रखने वाले एवं दृढ़ निश्चयी महापुरुषों में एक थे।
जिन्होंने देश के विभाजन के बाद शरणार्थी बने हुए पंजाब विश्वविद्यालय को पहले सोलन में और उसके बाद चंडीगढ़ में पुनर्वास प्रदान किया, अर्थात इन शिक्षण संस्थाओं को फिर से स्थापित किया। उन्नीस की 12 दिसंबर की रात उनका चंडीगढ़ में देहावसान अर्थात स्वर्गवास या मृत्यु हो गई थी। यहाँ वे पंजाब विश्वविद्यालय की एक बैठक में उपस्थित हुए थे। 1948 में इसी विश्वविद्यालय ने उन्हें एलएलडी की उपाधि से सम्मानित किया था। सरदार वल्लभ भाई पटेल को भी उनके साथ ये सम्मान मिला था और वे मेहरचंद महाजन से डॉक्टर मेहरचंद महाजन हो गए थे। कश्मीर के प्रसंग में ये जानना जरूरी है कि 18 सितंबर उन्नीस को बच्चों कश्मीर के महाराजा जो हरि सिंह थे उस समय, उन्होंने इन्हें अपना प्रधानमंत्री नियुक्त किया था। प्रधानमंत्री के कार्यकाल में उन्होंने कश्मीर को भारत से जोड़े रखने के लिए भी बहुत अधिक महत्वपूर्ण कार्य किए हैं। अब वो कार्य क्या क्या है, आइए उनके विषय में जानते हैं। भारत को कश्मीर से जोड़ने वाली सड़कों का इन्होंने निर्माण करवाया। कश्मीर में रेडियो स्टेशन की स्थापना की। महाजन जी की प्रेरणा से महाराजा ने कश्मीर में DAV संस्थाओं की स्थापना के लिए विशाल भूमि दान की। ये सब कुछ इनकी प्रेरणा से हुआ और वहां पर अनेका अनेक अनेकानेक मतलब बहुत अधिक DAV शिक्षण संस्थाओं की स्थापना की। भारत विभाजन से DAV को भी बहुत क्षति पहुंची। इसका क्या कारण था ये जानते हैं। जनता के दान से बनाई गई शिक्षण संस्थाएं पाकिस्तान में रह गई थी। धन का नितांत, नितांत का अर्थ है बहुत अधिक अभाव हो गया था। अभाव का अर्थ होता है कमी। DAV के असंख्य कर्मचारी बेघर हो गए थे। पाकिस्तान से आने वाली असंख्य छात्र छात्राओं का भविष्य अंधकारमय हो गया था, अर्थात शिक्षण संस्थान लाहौर में ही रह गए थे, जिसके कारण भारत में DAV संस्थाएं ना होने के कारण असंख्य छात्र छात्राओं का जीवन अंधकारमय हो गया था, अर्थात कहाँ शिक्षा प्राप्त की जाए उसका उन्हें कोई ज्ञान नहीं था। डॉक्टर महाजन ने अपनी दूरदृष्टि का परिचय देते हुए DAV का कार्यालय जालंधर से दिल्ली लाने की प्रेरणा उस समय के DAV नेताओं को दी। यदि भारत विभाजन के समय डॉक्टर महाजन DAV का मार्गदर्शन न करते तो न मालूम आज DAV का स्वरूप क्या होता, अर्थात DAV संस्थाएं जो इस तरह कार्य कर रही हैं वो शायद ना करती। कोई व्यक्ति कितना भी महान एवं गुण संपन्न क्यों ना हो, उसका जीवन सीमित होता है। यह हमारे समाज की धारणा है। संसार के इस कटु, कटु अर्थात कड़वे सत्य से महाजन जी भी अछूते नहीं रहे, अर्थात अलग नहीं रहे और उन्होंने सन उन्नीस में अपने नश्वर शरीर का त्याग कर दिया। नश्वर का अर्थ होता है नष्ट होने वाले, अर्थात उनका जीवन भी बहुत संक्षिप्त रहा, बहुत सीमित रहा। यह प्रसन्नता का विषय है कि DAV कॉलेज मैनेजिंग कमेटी ने उनकी सेवाओं को चिरस्थायी अर्थात लंबे समय तक बनाए रखने के लिए उनके जन्म स्थान kangra में उनकी स्मृति में उनके नाम पर कॉलेज का नामकरण किया था, अर्थात कॉलेज खोला था, जिसका नामकरण, जिसका नाम जो रखा गया था वो डॉक्टर महाजन के नाम पर रखा गया था। इस प्रकार चंडीगढ़ में भी लड़कियों के लिए DAV कॉलेज और उनके नाम पर समर्पित किया गया है, जो लड़कियों का कॉलेज चंडीगढ़ में है DAV का। निश्चय ही डॉक्टर महाजन का नाम इस देश के इतिहास में स्वर्णिम अक्षरों में अंकित रहेगा और DAV आंदोलन में उनकी अमरता का संदेश सदैव गूंजता रहेगा। स्वर्णिम अक्षरों का अर्थ होता है सुनहरे अक्षरों में लिखा जाएगा और जो लिखा गया है वो हमेशा वैसा ही बना रहेगा। इस प्रकार अंततः हम इस निष्कर्ष पर पहुंचते हैं कि ज्योतिषियों की भविष्यवाणियां झूठी सिद्ध होने से फलित ज्योतिष झूठा है, अर्थात ऐसा ज्योतिष झूठा माना जाता है जो झूठा सिद्ध हो, जैसा डॉक्टर महाजन के विषय में हुआ। तो बच्चों, आशा करती हूँ कि मेरा इस पाठ से संबंधित व्याख्या एवं कठिन शब्दों का जो ये वीडियो मैंने आपके सामने प्रस्तुत किया है, यह आपकी शिक्षा में लाभकारी सिद्ध होगा और आपको इस पाठ में जितने कठिन शब्द हैं या व्याख्या से संबंधित जो असुविधा होगी, जो परेशानियां आ रही होंगी, उसको हल करने में मेरा ये वीडियो कारगर सिद्ध होगा। इसी आशा के साथ कि आप मेरे चैनल को इसी तरह पसंद करते रहेंगे, आपसे मेरा पुनः आग्रह रहेगा कि जिन बच्चों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, वे जल्दी से जल्दी इसको सब्सक्राइब करें एवं नोटिफिकेशन बटन बच्चों अवश्य दबाएं, ताकि आगे आने वाले समय में जितने Board परीक्षाओं से संबंधित Naitik Siksha के वीडियो या अन्य जो इस पाठ्यक्रम से संबंधित जितना भी जो विषय है उसके विषय में अगर मैं अन्य कोई वीडियो डालूं तो उसका लाभ आप अवश्य उठा पाएं। इसके लिए आवश्यक है कि आप मेरा ये चैनल जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करें, नोटिफिकेशन बटन अवश्य दबाएं ताकि हर एक वीडियो आपके पास पहुंचे और आपके लिए वो आपकी शिक्षा में मददगार सिद्ध हो। इसी आशा के साथ कि इस चैनल को आप अवश्य पसंद इसी तरह करते रहेंगे, मैं अपनी वाणी को विराम देती हूँ। नमस्कार।